फ्रेंड्स, Sangita kitchen में आप सबकी स्वागत है। तो चलिए आज बनाते हैं एक ऐसी रेसिपी जो खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है, बनाने में बहुत कम समय लगता है। आपका जब कभी मन हो आप फटाफट इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर नहीं किए तो प्लीज़ कर दीजिए, ताकि अगला वीडियो भी मैं आपके सामने इसी तरह लेके आऊँ। तो देखिए हाँ, दो ब्रेड की स्लाइस ले रखी हूँ, इसे छोटे छोटे टुकड़े कर देती हूँ सारे ब्रेड्स को। कई बार होता है ना, ब्रेड हमें खाने का मन नहीं होता, बचा हुआ रहता है, तो इस रेसिपी आप बना सकते हो आराम से इस तरीके से। तो देखिए मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दी ब्रेड को। ऑलरेडी मैं कढ़ाई गर्म कर रखी हूँ, गैस का फ्लेम मीडियम है। तीन से चार टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल डाल दी, तेल गर्म हो चुका है। हाफ टेबल स्पून सरसों और कड़ी पत्ता थोड़ी सी डाल दे रही हूँ। उसके बाद ऑनियन चॉप किया हुआ वन है वो डाल दी, हल्का सॉफ्ट होने देते हैं ऑनियन को। फिर इसमें वन टमाटो को चॉप किया हुआ इसमें डाल देती हूँ। अब इसे भी थोड़ा सॉफ्ट होने देती हूँ टमाटो को। अब इसमें मैं स्वाद के हिसाब से सॉल्ट डाल दे रही हूँ, ये देखिए, और इसे भूनते रहना है। इसमें chilli flakes half table spoon डाल दी, हाफ टेबल स्पून हल्दी का पाउडर भी डाल दे रही हूँ। अब इसे दो मिनट तक इसी तरह भून दूँगी ताकि प्याज और टमाटो सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ तीन से चार टेबल स्पून टमाटो केचप भी डाल देती हूँ ताकि टेस्ट और अच्छी आए। ये देखिए, अब इसे एक सेकंड के लिए भून देती हूँ। और जो मैंने ब्रेड का छोटे छोटे टुकड़े कर रखा था ना, अब इसमें मैं वो डाल दूँगी सारे ब्रेड्स को। ये देखिए, और इसे मैं तीन से चार मिनट तक गैस का फ्लेम मीडियम में ही भूनूंगी ताकि अच्छे से ब्रेड भी फ्राई हो जाए। फ्रेंड्स, ये बनाना बहुत इजी है, आप जब को, आपको जब भी बनाना हो आप आराम से इसे बना सकते हो। देखिए अब भुन गया है। अब गैस का फ्लेम मैं बंद कर रही हूँ। अब यहाँ मैं लेमन जूस हाफ कटा हुआ लेमन है उसे इसका जूस निकाल के इसमें डाल देती हूँ। और चॉप किया हुआ धनिया पत्ता है फ्रेश, इसे भी इसमें डाल देती हूँ। अब गैस का फ्लेम बंद कर दिया था। देखिए हमारा ब्रेड पोहा तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब मैं सर्विंग कर रही हूँ। ये देखिए, अब इस सर्व कर दी हूँ मैं। इसमें जो भी नमकीन हो आप इसमें डाल सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ भुना हुआ चना और सेव, जो बेसन की सेव वो डाल दी। देखिए फ्रेंड्स, हमारा रेसिपी तैयार हो चुका है। Thank you.